सो, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ wwe के एक ऐसे लेजेंड की जिसने कई सालों तक wwe फैंस के दिलों पर राज किया। तो हाँ, मैं बात करने जा रहा हूँ wwe के hall of famer the dead man the Undertaker के बारे में, जिनका असली नाम मार्क विलियम कैलवे है। अंडरटेकर का जन्म 24 मार्च 1965 को यूनाइटेड स्टेट्स के टेक्सास में हुआ था और प्रेजेंट में इनकी एज 57 ईयर्स है। अंडरटेकर तो उनका नाम था ही, साथ ही साथ लोग उन्हें कई और नामों से भी जानते थे, जैसे कि the phenom, the dead man, और इनके नामों की लिस्ट काफी लंबी है। अंडरटेकर के फादर का नाम फ्रैंक कैलवे और उनकी मदर का नाम कैथरीन कैलवे है। उनकी मैरिड लाइफ की बात करें तो उन्होंने अपनी लाइफ में तीन शादियां की हैं, लेकिन प्रेजेंट टाइम में इनकी वाइफ मिचेल मकूल है और साथ ही साथ इनके फाइव चिल्ड्रन भी हैं। अगर बॉडी मेजरमेंट की बात करें तो इनकी हाइट छह फुट दस इंच, वहीं इनका वेट तीन सौ नौ पाउंड यानी एक सौ चालीस किलोग्राम बताया जाता है। और रेसलिंग में आने से पहले ये फुटबॉल और बास्केटबॉल भी खेला करते थे। अंडरटेकर ने छब्बीस जून उन्नीस सौ सतासी को रेसलिंग रिंग में कदम रखा और पहले उन्होंने कई दूसरे प्रमोशंस के लिए काम किया, जिनमें डब्ल्यू सी डब्ल्यू का नाम भी शामिल है, और वहां पर उनका रिंग नेम मार्क कैलोस हुआ करता था। और उन्होंने उन्नीस सौ नब्बे में wwe को ज्वाइन किया, जो कि उस समय पर वर्ल्ड रेसलिंग फेडरेशन हुआ करता था। wwe ने उन्हें एक नया नाम दिया जो कि the Undertaker था, और नाम के साथ साथ उन्हें एक यूनिक कैरेक्टर भी दिया गया जो कि बहुत ही डरावना था। अंडरटेकर पहले से ही अपने अलग अंदाज के लिए जाने आते थे और उन्होंने अपनी लाइफ के बहुत ही कीमती तीस साल wwe को दिए। उनका अमेरिकन बैडएस कैरेक्टर भी बहुत ही पॉपुलर हुआ, जिसमें वो बाइक पर आया करते थे। अगर बात करें उनके अचीवमेंट्स की तो वो four time WWE champion, three time world heavyweight champion, one time hardcore champion और six time world tag team champion है। और रेसलमेनिया में उनकी एक बहुत ही कमाल की स्ट्रीक थी, जिसमें उन्होंने बैक टू बैक इक्कीस मैच जीते थे। और रेसलमेनिया थर्टी में brock lesnar ने उनकी ये स्ट्रीक तोड़ी, जो कि उनके फैंस के लिए बहुत ही शॉकिंग और बहुत ही डिसअपॉइंटिंग था। अंडरटेकर ने केन के साथ मिलकर एक टैग टीम भी बनाई थी जिसका नाम ब्रदर ऑफ डिस्ट्रक्शन था। ये टीम भी wwe में बहुत ही ज्यादा सक्सेसफुल हुई और लोग तो ये भी मानने लगे थे कि the Undertaker और केन सच के भाई हैं, लेकिन ऐसा नहीं था। अंडरटेकर ने अपने करियर के दौरान लोगों के दिलों पर राज किया और आज भी उनके फैंस उन्हें बहुत मानते हैं। उन्होंने दो हज़ार बीस में wwe से रिटायरमेंट ले ली और दो हज़ार बाईस में उन्हें हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट किया गया, जहां पर विंस मैकमैहन बहुत ही ज्यादा भावुक हो गए थे। और वो इसीलिए क्योंकि अंडरटेकर एक ऐसे सुपरस्टार थे जिन्होंने कंपनी के अच्छे और बुरे समय में उनका साथ नहीं छोड़ा, और वो एक ऐसे लेजेंड हैं जिन्हें हम wwe फैंस कभी भूल नहीं पाएंगे और ना ही कभी कोई उनकी जगह ले पाएगा। तो गाइस बस आज की वीडियो यहीं तक थी। अगर आप भी अंडरटेकर के फैन हैं तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट करके जरूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। बाकी मिलते रहेंगे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।